फरिदा जंगल जंगल क्या भवें वण कंडा मोडे वसी रब हया लिये जंगल क्या धूंडे दन अक्सर मनुक घर तो बार ही लब दा है पदार थां दी भाल मनुक बार ही कर दा है इससे तो भुलेखा पैजन दा है शायद रब भी बार है परमात्मा भी बार है चलो पदार दन बजार दे चूं लबेगा शायद धरम प्रमात्मा दना खुदा दना जंगला दे चूं लबेगा पर बाबा फरीद अपने अनभाव दे अधार ते कह रहे ने जंगल जंगल दिच भटक के की कंडियांच मू मारदा फिर दें वो ते तेरे अंदर है तो अंदर जात मार ध्यान दिच जुड उस दे नाम नो जब के अपनी सुर्त नो अंदर मुखी कर तेनू थे प्राप्ति हो जाएगी तेनू लब जाएगा आप अगांच चलके समझा दें हो या कहन देने फरीदा इनी निकी जंगिये तल डूंगल भोयम अज फरीदे कुजडा सैको हां थियो आम बाबा फरीद बिर्द हो गए काया निर्बल हो गए हत कमन लग पै पैराच भी कम बड़ी केंदेने इना छोटिया जिया लत्ता देना मैं बड़े बड़े पहाडां थे डूंगरां थे भर्मन कर आउंदा सी चाल मारके मैं पहाडा नो अबूर कर लेंदा सी कोल पे आए कुजडा वुजू साजना थे पर कोल पे इस कुजे नो भी चुकना थे वुजू करना मेरे लिए आउखा हो गया है कठन हो गया है फरीदा राती वड़ियां धुख दुख उठन पास ध्रिगत नादा जीविया जिना विडानी आस रात बहुत लंबी हो गया है और एक सचाई ये दुख दिश समा बहुत लंबा हो जानदा है सुख दिश समा छोटा हो जानदा है परम अनन दिश समा खो जानदा है समेनू नापन दा ढंग एक बैरूनी है बारों है बाहर दाते ए है के सूरज उदे हो रहा है दिन दा पहला पहर है सिरते आ गया दो पहर है सूरज डल गया ते पहर है सूरज गुरूब हो गया राद दा चौथा पहर रुकसत हो गया राद दा पहला पहर अरंब हो गया इस समेनो नापन तोलन दा बैरोनी ढंग है पर अंदरोनी ढंग है दुख दिश समा बहुत लंबा हो जाना है पीडा दिश वेदना दिश होकें दिश विछोडे दी तपश दिश समा बहुत लंबा हो जाना है सुख दिश समा बहुत छोटा हो जाना है और परम अनंद दिश समा खो जाना है समादी दिश समा खो जाना है पर सब तो वड़ा दुख किते होंदा है यह थे कि वकत बहुत लंबा हो जानदा है विडानी आस खुदानों चड़के एक इश्वरनों चड़के जो होर किसे आस देते अपनी जिन्दगी बितीत कर देने बाबा फ्रीद केंदेने रात बहुत लंबी हो जानदी है समा बहुत लंबा हो जानदा है कटे हां कटदा नहीं ध्रेगते नांदा जीविया जिना विडानी आस जो खुदानों चड़के किसे होर आस दे अपनी जिन्दगी बितीत कर देने लानत है उना थे आसा करिए राम की अवरे आस ने रास पादशादी बानी कह रहीए एक दी आसा करिए उस्ते ही पुरा भरोसात यकीन करिए तो जीवन देच सुकदा सूरज उदे उजानदा है विडानी आसते जीवी है तो अंदकार अंदकार ही है ठोक रहाई ही ठोक रहाई फरीदा जे मैं होंदा वारया मित्ता आइने आम हेडा जले मजीठ जयूँ उपर अंगारां घर दिछ प्रोणे आगेने और प्रोणे भी मित्रश और लाजमिये किसे संत दे घर संत ही प्रोणे आउन गे किसे फकीर दे घर फकीराने ही महमान बढ़ना है तो आपके इन दिने मित्त आइने घर दिछ जी मैं कुछ चीज छुपा के रख दिती है उले कर दिती है ऐसी हालत दिछ मैंनों ऐसा मैसूस होंदा है जी में ए तन भख दे अंगारियां ते जल रहे है भाव जद फकीर दे घर फकीर आवे सजण दे घर सजण आवे कुछ भी ओले नहीं रखना चाहिदा सब कुछ उस तो सदके करना चाहिदा है कुरवान करना चाहिदा है फरिदा लोडें दाख बिजोरियां किकर बीजे जट अंडे उनकताएं दा पैंदा लोडें पट जीवन करम भूमी है इस दिट जो करमा दा बीजबोई है वो ही कुछ पैदा होंदा है ऐसे कुछ करमने जिस तो दुख पैदा होंदा है ऐसे कुछ करमने जिस तो अनद पैदा होंदा है किड़े करमा तो दुख पैदा होंदा है जिनना कीते कर्मा करके किसे नो दुख मिल गया है किसे दूसरे नो दुख मिल गया है इनना कर्मा तो अपने लईवी दुख पैदा होएगा पर जिनना कर्मा तो किसे नो कुछ मिल गया है कुछ भी मिले होए ग्यान मिले होए कला मिली होए सकून मिले होए शान्ती मिली होए धन मिले होए संपदा मिली होए सुख मिले होए इज़त मान मर्यादा मिली होए सड़े जिस करमतों जिसनों कुछ मिले है इस तों सुखांदी प्रापती हो दिये पर सड़े जिस करमने कि सेदा कुछ खोले है और कोई रोन ते मजबूर हो गया दुखी हो गया इना करमातों सवाइद दुखां दे फल ते और कुछ भी प्रापत नहीं हो दा बाबा फरीद के इन ने ए अजान जट नादान जट बीजदा ते किकर है बूटे ते किकरां दे लंदा है पर लोडे दाख बीज़ोरियां बलोचिस्तान दा एक इलाका बीज़ोर जित्थों दी दाख जित्थों दी अंगूर बड़े मशूर बहुत मशूर सवात रियासत तो परेदा इलाका बलोचिस्तान लबदा बीज़ोरी दाख पर बीजदा है किकर मंगदा है रेशम पर कतदा है उन भाव करम कुछ करदा है मंगदा कुछ है पर कौन दसे अनंद ते सुक उन्हाई करमा तो मिलदा है जिसकी ते करम तो किसे नू सुक मिले किसे नू अनंद मिले उन्हा ही करमा तो अपने नू आनने मिल दाए अपने नू सुख मिल दाए किसे नू सुख दिते बिना सुख प्रापत करना बहुत ओक है बहुत कठन है बाबा फरीद इस स्लोग दे रही ऐ कुछ समझा रहे ने फरीदा गलिये चिकर दूर घर नाल प्यारे ने चलाता भिजे कंबली रहाता तुटे ने रस्तिच बाश करके बहुत चिकर है हर गली दे चिकर है प्यारे नो मिलन दी तांग है चिकर चुलंगना बड़ा उक है और चिकर वजदा जा रहे है वजदा जा रहे है क्योंके बारश जएदा हो रही है काश बेरुनी गलियां दे चिकर हो वे तो मनो किसे ना किसे तरीके ना लंग के गली अबूर कर सकदा है पार कर सकदा है पर इंद्रियाँ दी गल्ली दे चिकड़ोवे अखाँ दे चिकड़ोवे पर तिरियावे खणदा पर धनवे खणदा कनाँ दे चिकड़ोवे पर निंदा सुनदा रसनाँ दे चिकड़ोवे मिथेया बोलणदा और इस तरह मन देच चिकड़ोवे गल्ट सोचन दा तो किमें लंगे आ जाए किमें बंदगी कीती जाए चलदा हां कम्बली बिज दिये भाव जितना चलदा हां अंदर बारी कीते पैदा हों दी है और उतने अखां परतन ते परभावत हों दियाने मूरक मूर मनुक इतना स्वपन तो परभावत नहीं हों दा जितना स्याना परभावत हों दा मूर बंदा इतना संसार दे पदार्थां तो परभावत नहीं हों दा जितना एक स्याना हों दा जितनी उस दी स्यानी अकल हों दी जाएगी जितनी उस दी सोच शक्ती वद्दी जाएगी उतना ही ज्यादा उस देते हैं संसारदा प्रभाव पेंदा जाएगा क्योंकि हर वस्तूदी उसनों समझ पेंदी जा रही है हर वस्तूदे रस्ता उसनों पता चलदा जा रही है और हर वस्तूदे उसनों परभावत कर दी जा रही है दुनिया देच स्वपन तो परभावत चूटी दे महान आलम फाजली होए ने तो बाबा फरीद के इने अगर मैं चल दा है तो अखान दा ची कड़वद दा है कना दा ची कड़वद दा है रसना ते मन दा ची कड़वद दा है तिजे ना चला तो प्यार तुटदा है खुदा दा सने तुटदा है तो आखर फरीद दा फैसला भिज्जो सिज्जो कम्बली अलो वर्से में जाए मिला तिना सज्णा तुटो नाईने बारिश होंदी है ते होन देऊ चिक्ण वददा है ते वदधन देऊ और चिक्ण नाल एक कम्बली एक जीवन दा चोला लिबढ़ दा है ते लिबढ़ देऊ खुदा नू याद कर देयां संसार याद आमदा है ते आन देया परमात्मा नू चेते कर देयां अगर पदार ते याद आमदा है ते आन देया धरम अंदर दिछ जान देयां जे धन चेते आमदा है ते आन देया उस सोने खुदा परमात्मा नू चेते कर देयां जिस संसारदा रूप रंग पर भावद करदा है ते करन देओ तो चली जा तो जपी जा एक दिन चिक्कड चो लंग जाएंगा एक दिन मिलाफ हो जाएगा और मिलाफ दे होंदे आई सारा चिक्कड पिछे रह जाएगा सारे दुख संता पिछे रह जानगे अपने अन्भाओ दे अदारते ये महाँन सूफी संद बाबा फरीद कहने कि अगर मनुख जपदार है करदार है बंदगी तो एक दिन इस चिक करनू अबूर कर जाएगा और उस निर्मल सोने खुदा दी गोद दे जा बेठेगा आप अगे चलके अपना अमर कलाम इन जो है पेश कर देने फरीदा मैं भोलावा पगदा मत मैली होए जाए गहला रू न जानए सिर भी मिटी खाए किसे खान ने किसे पठान ने जिसने बड़ी सोनी दस्तार सजाई होई सी फकीर नो इसलिए सजदा ने कीता क्योंकि फकीर जमीन ते बैठा सी मिटी दिच बैठा सी तो दस्तार ने मिटी आलूद हो जान सी दस्तार ने मैली हो जाना सी तो मत्वा नहीं टेक है कोल बैठ गया फरीद के इनने भोले मनुख नो इतना ही नहीं पता इतना ख्याल आया पग मेली हो जाएगी पग नो मिट्टी लिवड जाएगी पर कौन दसे तुम जिस सिर देते पग बनी है एक दिन ते सिर नो भी मिट्टी ने खा जाना है इस सिर भी मिट्टी आलूद हो जाएगा इस सिर भी मिट्टी हो जाएगा इस सिर मिट्टी होवे है इस तो पहले तो किसे फकीर दे कदमादी खाक बन किसे फकीर दे कदमादी मिट्टी बन नहीं ते एक दिन मिट्टी हो जाएगा अगर फकीर दे कदमानी तो मिट्टी बन जाएगा तो अकसीर बन जाएगा महान हो जाएगा नहीं ते एक दिन मिट्टी हो जाएगा आप बड़े सोने ढगनाल सुचेद कर रहे हैं फरीदा सक्कर खंड निवात गुड माख्यों माजा दुद सब्वे वस्तूं मिठियां रब ना पुजन तुद आप बारे एक बड़ी सुन्दर गाता है आपने इसमा रिकते जो तो रहे है माने तो रहे है यह ठीक है के बाबा फरीदा शाही खान दान नालवी तल्ड़क है परंगर पेगंबरी खान दान नालवी तल्ड़क है जिते फरक शाह काबल दा बादशा उस दे आप भतीजेन है उते मुम्मद शाह अब्दॉल्ला जो हजर अली दे शाही खान दान नाल तल्ड़क रखदा है हजर अली दा रिष्टेदार है उस दी बच्ची मर्यम जो जलाल अदीन नो व्याई गई और उस दी कुखतों आप जनम लें देने तो इस तरह पेगंबरी घराने नाल ती शाही घराने नाल आप दा संबंद है माँ बड़ी सतों गुणी है सत साल दी आप दी अमर है बच्ची आज खेड रहें ने माँ आके कें दिए ऐ मेरे बच्चे सवेरे खेड़ दें दोपेरे खेड़ दें शामी खेड़ दें कदी खुदानों भी याद कर लेया कर नमाज भी पढ़ लेया कर बच्चे दा भोला सुभाओ माँ खुदा की देगा बच्चा लैन दी भाशा जान दाए देन दी नहीं एक बच्चे कोल पंच खेड़ोने उन दूसरे कोल एक कोवे तो सिर्फ इतना कह देए बेटा तेरी कुल पंच खेड़ोने ने तू एक उसनों देदे तो ए बच्चा दूसरे दा एक खुण दी ते कोशिश करेगा अपने पंजा देचों एक देन नों राजी नहीं होवेगा क्यों देन दी भाशा जान दाए नहीं देन दा सुवाव अजे इस दिन दर नहीं पैदाओया खुण दा लेन दाए जज़वा है खुदा की देवेगा इस सादगी दी मूरती माने किया ऐ मेरे बच्चे खुदा खंड देवेगा खजूरा देवेगा शहद देवेगा क्यो देवेगा मजदा दुद देवेगा मिठाई देवेगा सारीया ही मिठिया चीज़ां दा जद माने ना लेया उस जमाने दी सौगात फ्रीद दे मौन देच पाने ही आ गया मा तो फिर मैंनो नमाज पढ़ने सिखा मैं पढ़ांगा नमाज दो वक्त दी नमाज माने इसनु पढ़ने सिखाई फजर दी नमाज इशा दी नमाज सवेर दी नमाज शाम दी नमाज वजू करके मुल्नास मसल्ला विचाके नमाज जद पढ़न लगे है अक्खा मीट के माने मसल्ले दे थल्ले खजूरां रख दिती है ने नमाज पढ़न तो बाद जैसे मसल्ला समेट दा है थल्लों खजूरां मिलियां कपड़े दे चलिप्टी हो यां परसन हो गया कहिन दे खुदा इती नकद सौदा है इदर नमाज पढ़ो इदर खजूरां विश्वाश बज गया बरुसा बज गया शामदी नमाज पढ़ी माने थल्ले गुड रख देता है दूसरे दिन नमाज पढ़ी माने थल्ले मिठाई रख देती कदी कुछ कदी कुछ रोज इस बच्चे नू सवेरे शाम प्रापत हो जानदा है और जितना प्रापत हुंदा जा रहा है खुदाई विश्वाश वद्दा जा रहा है वद्दा जा रहा है आज एक अजीबो गरीब घटना घट गई इस शादी निमाज दा वकत मां विचारी पानी भरन गई सी पुराना जमाना खुटे पानी भरन गई है फरीद दे निमाज पढ़न दा वकत हो गया मुसल्ला विचा के उजू करके जुड़ के निमाज पढ़न लगे है आज मन जुड़ गे है बड़ा सरूर तारी हो या बड़ी मस्ती मिली हैरान हो या खजूर शहद मिठाई यह थे कुछ भी नहीं यह थे खेड़ी कुछ हो रहे है आज मुसल्ला जट चुके है निमाज पढ़न तवाद आज ख्याब ही नहीं आया थलों कुछ मिठाई लेनी है क्यों आज अगम्मी रस्दी प्राप्ती हो गई दुनिया ही कुछ और हो गई नेतर सजल हो गई अश्क बार हो गई कि इतने दिन इस रस तो वांजी जिन्दगी के इस तना रहे गई और ना रस हलांके उमर ते कुछ भी नहीं सत साल दी कोई लंबार साब तीत नहीं हो या लोग कि यसी साल दी उमर भी आजाई गवा छड़ देने लेकन पश्चा ताप जा गया इस अगम्मी रस्तों कि जीवन इतने साल बांजा क्यों रहे गया बेठे नेक पासे नेतर सजल चेहरा हो रहो रहा है अज मस्तक कुछ हो रहा है माँ आ गई है ओ जद देख दिये फरीद नो ते ओदे कोल देख दिये मुसले नो तो ख्याल आया फरीद नमाज पड़ बैठा है आज इसनों खजूरा ने मिली आज इसनों मिठाई ने मिली पता नहीं एक कल तो नमाज पड़ेगा के ने पड़ेगा लगदा इस दा भरोसा तुट गया है इदिया अखां सजलने रो रहे है माँ एकदम अंदर पजी होई गई थाल दिच शहदी कटोरी रखी लड़ू रखे खजूरा रखियां किश्मिश रखी दाख रखी ते थाली फरीद देगों करके कहन लगी ऐए मेरे बच्चे अज खुदानों जल्दी बड़ी सी और उँ मेनू देगे उसने मेनू एक ऐा फरीद देदेड़ा चीख निकल गई फरीद देमू माँ अज ते खुदा मेनू देगे है रोज खुदा तेरे हत्थों मेनू चूटियां खजूरां देंदा सी अज मेनू सची खजूर मिल गई खुदा नहीं दे देती है तेनु खेचल करन दी हुन लोड नहीं तेनु विचोला बनन दी हुन कोई लोड नहीं खुदा ने सिद्धाई मैनु रस दे देता है ऐस वाज ते हुन सब एचीजां बे मेनी ने फिजूल ने तेडियां फरीदा सक्करे खंडे निवाते गुड माख्यो माजा दुदे सब एवस्तु मिठियां रब ना पुजन तुद ए रब ए खुदा जो तेरे नाम दे मिठास है उस दे सामने खजूरां की ने ए गुड की है इशक्र की है इशेद की है तुम बहुत मिठा है बहुत मिठा है अतियंत स्वादी है फरीदा रोटी मेरी काठ की लावन मेरी बुख जिन आखा दी चोपडी गणे सेहन गे दुख इस लोक बारे ठीका कारां दा विचारिक लोगां दा अपना अपना मत है और भगत माल देच इस संबन देच कई तरह दिया साखियान है दरसल लकड़ दी रोटी बुख ने मिटा सकदी लकड़ दी रोटी नो पेटते बन के बाबा फरीद गुमदे रहे इतनी स्याणी आत्मा इतना दूर द्रिष्ट मनुक इतनी बारीक बीन अकल ऐसा कर्म नहीं कर सकती फिर एक यों कह रहे ने फरीद रोटी मेरी काठ की दरसल डेरे दिच अकसर घरां घरां तों मंगियां या रोटियां भिक्षा दिच रोटियां आउं दियां स्व लोग की बची कुछी रोटी दे दें दे स्व बाबा फरीद बिरदो चुके स्व मुँदेच दांदने स्व सुकी रोटी नो जैसे मुँदेच पान ते इंज परतीत होए जैसे लकड नो मूच पारे ने सुकी रोटी आज भी तश्वीदेननन यते लकड वर गी है की खाई है यते लकड वर गी है उसी तश्वीर नो बाबा फरीद वर द्रहने एक ते मेरे दंदने एक एरोटी सुकी रोटी मेरी काठ की लावन मेरी बुख लेंदे पंजाब देच साग सबजी नो लावन केंदेने जे देना लाके रोटी खाई जाए लावन मुलतान खुशाब कुदिया मियावाली सरगोदा जंग मंगेना डेरा गाजी खान और फरंटीर देला के देच साग सबजी नो दाल बाजी नो केंदेने लावन बाबा फरीद आप दी बुली पंजाबी और खास करके लेंदी पंजाबी लोकल भाशावा देच आपने मनुखता दी जोली देच खुदाई ग्यान पाया तो आप केंदेने ये जो मेनुख लगी है बस एही मेरा लावन है एही मेरी साग सबजी है धनकुर नानिक देव जी महराज केंदेने रुपे कामें दोस्ती बुखे सादे गंड बुख ते स्वाद दाई आपस देच तालमेल है बुख नहीं ते स्वाद कादा तो बाबा फ्रीद केंदेने जो मेरी साग सबजी है वो है बुख ते बुख देच जद में सुकी रूटी खाना स्वादी लग दिये चंगी लग दिये जिन्ना खादी चोपडी घणे सहनगे दुख बुख तो बिना जो चोपडी ते होर तरह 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 दे पदारत खान देन पर बुख नहीं है बुख तो बिना खाना दुख ही है एक एक बुख की दुख नो जनम देगी एक एक बुख की रोग नो जनम देगी एक एक बुख की पीड़ा नो पैदा करेगी बाबा फ्रीद इस स्लोक दे रह उटी खाना तामी स्वादी लग दिये पच जान दिये ते श्रीर दे अनकूल बकैदा जो है कम कर दिये पर भुख ही नहीं है ते तरा तरा दे स्वादी ते पोश्ट एक खाने खा दे गयने एक एक बुर की रोग नू जनम दे वेगी बुख तो बिना खाना दुख ही है ऐसा इस स्लोक दे रहीं बाबा फरीद जगत नुग्यान दे रहें रुखी सुखी खाय के ठंडा पाणी पीयो फरीदा देख पराई चोपड़ी ना तरसाई जीयो दूसरे दा धन दूसरे दा पदारत दूसरे दा रंग रूप वेक के अक्सर मनुक प्रभावत होंदा है और मन दे तरिशना पैदा होंदी है मन दे साड़े भी पैदा होंदी है जैलसी भी पैदा होंदी है जलन भी पैदा होंदी है ऐस दे कुल इतना है मेरे कुल नहीं है तो बाबा फरीद इत्थे समझा रहे ने हकीकत है कि मनुक कई दफ़ा खूँ तो पानी भर दें हो या सोच लेंदा है नहीं द्रिया तो पानी भरी है क्योंकि खूँ देज पानी थोड़ा है द्रिया देच पानी बहुत वड़ा है बहुत सारा है पर कौन दसे द्रिया तो भी उतना ही पानी मिलेगा जितना तेरा मटक है मनुक दूजियां दे लंबे चोड़े पसारे ते वेख लेंदा है अपनी प्रालबद ने वेख दा तो दूसरे दा पसारा वेख अपनी प्रालबद दा कोई ग्मान ने तो फिर दूसरे दे प्रत्री ओर्षा पेदा हो जादी Bridge और मन दूसरे दा साजो समान देखके पदार था ते रंग रोपनू देखके अपने अंदर बार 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 लालच नू जनम देंदा है ते मन तरसदा है बाबा फरीद के दिन नहीं अपना मन ना तरसा तुँ पामेर उखी सुखी है बुख दिज खाल है ठंडा पानी पी ले दूजियां दी चोपडी वेख के दूसरियां दी महान धन संपदा वेख के अपना दिल ना तरसाया कर वेख लेया कर अपनी प्रालबद ना वेख लेया कर दूजियां दा धन ते रूप अगर दूजियां दा ही तुँ वेख दा रहा तो अपने जीन उतर संदा रहेंगा और बंदगी नहीं कर सकेंगा अजना सुति कंतस्यों अंग मुडे मुड जाए जाए पुछो सोहागणी जाए पुछो दोहागणी तुम क्यों रेन विहाए बड़ा संदर उदारन देता है एक दिन के दिरे बाबा फरीद निमाज नहीं पढ़ सके शाम दी बंदगी नहीं कर सके एक समय भुला बैठे रात नो सौन लगे नेद नहीं पेंदी पश्चा अताओ इस शादी निमाज क्यों नहीं पढ़ी मैं निमाज क्यों भुला दिती मैं एक वकत अजाईं क्यों गवाच छड़े तो उदारन देने एक रात पतीदा मिलाप नसीब नहीं होया अज नसुती कंत सौन आज ही कंत को सौना नसीब नहीं होया अंग मुडे मुड जाए बार बार करोटां बदल रहे है नीद नहीं आ रही पश्चा ताफदा बोज दिल दमागते पे है जाए पुछो डोहागणी तुम क्यों रैन वे हाए पुछो उना डोहागणीयां को लो जिन्होंने कदी निमाज नहीं पड़ी कदी खुदानों याद ने कीता कदी कंत देनाल जो हे है सोना नसीब नhar इनादी राद किमें बतीतों दिए इनादा जीवन किस तरह बतीतों दै इनादी जिन्दगी किस तरह लंग दिए मेन hy ते एक रात दा मिलाप नहीं होया ते तड़पना है करव टांदा बदलना है ते जिनानू कदी नसीब नहीं होया वो किमे अपनी जिन्दगी कट रही है ने वो किमे जीवन पतीद कर रही है बंदगी तो हीना जो जीवन पतीद कर रहे है बाबा फरीद हैरानों के केंदने किस तरह जिंदगी बितीत कर रहे है और किमे उस दी जिंदगी जो है लंग सक दी है आप हैरानगी नाल इस तरह दी पुछ कर रहे हैं साहुरे ढोई ना लहे पैये नाई थाओ पिरवात डी ना पुछाई धन सोहागन नाउ सोरे घर देच थाँ कोई नहीं ते पेकेच भी कोई नहीं भाव लोग तो एक दिन टूर जाने पर लोग दाव से बनसीब नहीं हो जा पर मातमा नाल बनी नहीं और पदार्था नालों एक दिन तूट जाने निरंकार नाल बनी नहीं और सनसार दा एक दिन भी छोड़ा हो जाने भाव सोरे घर देच थाँ कोई नहीं पेके घर देच भी थाँ कोई नहीं पती ने कदी पुछया तक नहीं तू कौण हैं तानसो हागन ना कैसा तू फकीर हैं कैसा तू भगत हैं पर मातमा दे घर तेरा वसेबा हो नहीं सकया ते सनसार दे तेरा वसेबा हो नहीं सकेगा पर मातमा ना तेरी सांज बढ़े नहीं कैसा तू भगत हैं कैसा तू दर्वेश हैं ए फकीरी कैसी आप इस ते हैरानगी प्रगट कर रहें ने इस सलोक दा कोई भाव गल्ट ना ले लवे तो अगे चलके साहिब श्री गुरु नानिक देव जी महाराज़दा पावन सलोक है आप कहें देने साहुरे पईये कंत की कंत अगम अथाओ नानिक सो सोहागणी जो भावे बेपरवाओ तो सौरा घर पेका घर जो कंत दी बनी होई है केड़े कंत दी जो अगम है अथा है इंद्रियां दी पौँच तो परे है बड़ा गैरा है उस सोहागणी है जिड़े उस अगम अथा बेपरवाओ प्रमात्मान भाजा दिये चंगी लग जा दिये मनुक देवस्दी की गल कुशिश करदाय मनुक प्रभुन प्यारा हो जामा कुशिश करदाय मनुक लोग सवर जाये लोग दिज थां कोई नहीं पर लोग सवरया कोई नहीं प्रमातमा अनल सांज नहीं बढ़ी तो धन गुरु नानिक देव जी महराज केंदे ने वो प्रमातमा अगम है अथा है बेपरवा है पीते जिडि उसनों भा जाए बस ओही स्वागणी है जो नहीं भाई ओही ड्वागणी है ये फैसला और मातमा ते है ये फैसला फकीर ते नहीं है ये फैसला अकाल पर उखते है ये फैसला भगतते नहीं है दरसल कहते एही रहने बाबा फरीद भी और अर्थ करन लगयां बुलेखा ना पह जाए धन गुरु नानिक देव जी महराज इसनों बड़े सोने ढंगनल खोल देने बाबा फरीद अगां इसनों इंज ब शुत्ती आए नचिंदे फरीदा रही सो बेडी हिंग दी गई कतोरी गंदे इशनान भी कर लेया सुन्दर बस्तर भी पैनले आर शिंगार भी कर लेया कस्तूरी दी सुगंद भी लालाई सब कुछ हार शिंगार सोना करके फिर सौंग गई गहरी नेंदे सौंग गई तो संबंद जोडन लई ती जागरती चाही दिये ये ती सौंग गई तो फिर की होया वो सुगंद भी उड़ गई कपड़ेंच भी सलोटां पै गई गई या शिंगार भी बेढंगा हो गया और रात एमे लंग गई करम कांड मनुक ने सारा की था सारा करम कांड की था तीर ठांदा रटन की था वर्त रखे देवी देवतियानों मनाया दूसरे पासे जाईए रोजे रखे हज की था पूरी शराद मतबग अपनी जीवनी बितीत कीती अपनी जिन्दगी बितीती लिकन रहे अचेत सुचेत नहीं हो सके प्रमातमा दा कोई ग्यान नहीं मिल सके ति नहीं उस दा कोई चिंतन कीता सिर्फ उप्रोकत करमकान देच सिर्फ बेहरोनी करमकान देच अपनी जिन्दगी बितीद के कर देती तो एक दिन की होंदा है करमकान कर देयां कर देयां मनों करमकान तो ते उकता जानदा है और उस परमात्मा दी प्राप्ती तो वांजा रहा जानदा है बाव शिंगार है परमातमा दे मिलाप लई शिंगार सिर्फ शिंगार लई नहीं है करम कांड है परमातमा तक पहुंचन वासते करम कांड कोई पहुंच नहीं है शरा है खुदा तक पुचांड लई शरा अपने आप देच खुदा तो बेना कुछ भी नहीं खुदानल जोड़ देए तो शरह महान है दरसल बाफरीद इस पावन सलोक दे रहीं ऐ जगदनू संदेश दे रहें जो बन जादे ना डरा जेसे प्रीत न जाए फरीदा किती जो बन प्रीत बिन सुक गए कुम लाए जवानी जान दिये ते जावे जीवन दिछ सब तो लड़ा गम ऐही होंदा है जवानी ना जाए बच्पन जानता है जावे खुशी नल जावे जवानी नहीं जानी चाहीदी मनुक आखरी दम तक जवानी नो रोकन दी कोशिश करता है केस चिट्टे और एन काले कर रहे है जुरियां पैरे याने चेरे नो सवारण शिंगारण दी कोशिश कर रहे है जवान दिसा जवानी नो कोई भी रुकसत नहीं करना चांदा एगल वक्री है जवानी रुकसत भी हो जानदी है तावी बंदा समझ लेंदा नहीं जवानी मेरे कोल बैठी है इस बुलेखेच रेंदा है और इस गलतों इस गलता सबूत मिलदा है कि जवानी तो कोई आहम खास चीज इसनों प्रापत नहीं हो सकी वरना जवानी दे तनी तरपना रेंदी वरना जवानी दे तनी खिचना रेंदी बाबा फरीद केने जवानी जान दिये ते जावे जवानी दा जोबन जान दा है ते जावे पर खुदा दी प्रीत नहीं जानी चाही दी ऐ खुदा जान दिये जवानी जावे मैं सुन रोकन दी कोशिश नहीं करदा ते नाहीं रुक सक दीये पर तेरी प्रीत मेरे कल रुकनी चाहिए दी तेरी प्रीत नही जानी चाहिए दी फरीदा किती जोबन प्रीत बिन सुक गए कुमलाए पता ने कितनी जुवानिया सुक के कुमला गईया बुढ़े पे दी कबर दिजा पैया प्रभू प्रीत तो बिना खुदाई इश्क तो बिना इस वास्ते हे खुदा तेरी प्रीत नहीं जानी चाही दी जवानी जान दी है ते जावे पई इस दी मैनों कोई लालसा नहीं तडप है खिच है तेरी प्रीत दी तेरे प्यार दी फरीदाई चिंत खटोला वान दुख बिरेविचावन लेप यो हमारा जीवना तुँ साहिब सचे वेक बिरहे दी पीडा विछोडे दी पीडा जिस नल जितना प्यार होवे विछोडे दी पीडा उतनी महान हो जान दी है उस साहिब नल उस सचे नल प्यार है तो फरीद केंदे ने ऐह खुदा तेरे वी छोडे दे असी इस धंग नल जी रहे हैं चिंत खटोला चिंता दी खटिया है वान दुख और इस खटिया नो जो बुणे है दुखा दे वाना नल बुणे है लाजमी चिंता तो दुखी निकल दा है बिरहे विछावन लेब बिरहा तुलाई तेर जाई है बिरहा सड़ा विछोना है जी रहे हैं चिंता दिच जी रहे हैं दुख दिच जी रहे हैं बिरहा दिच ए हमारा जीमना तुम साहिब सच्चे वेक ए सच्चे परवर्दिगार ए मिरी तर्ज जिंदगी है तु तर्ज खाके वेक तु रहमत भरी निगानल वेक मैं इस तरह जी रहे हैं दुख दिच जी रहे हैं चिंता दिच जी रहे हैं तेरे बिरहे देज जे रहे हैं लेकिन इस बिरहे दी अपने एक महानता भी बियान कर देने बाबा फरीद बिरहा बिरहा आखिये बिरहा तूं सुल्तान फरीदा जित तन बिरहे न यूपजे सुतन जान मसान ए बिरहा तू खुदाई खुबियां दे चाओं तू रबी गुणा दे चाओं सुल्तान है बिरहा अपने आप देच एक अगनी है जैसे तन देच अगनी है जठर अगनी है और ये तन उ जिन्दा रख दी है मुर्दे दी पैचाण है इस देहत पेर ठंडे पैगे ने ठंडा हो गया है अगनी नहीं रही जैंदा है अगनी नाल और ओ अगनी है त्रिशनादी है हर वकत मन देच त्रिशनादी अगन रेंदी है भगत लोग फकीर लोग इस त्रिशनादी अगनी नों ही ही बिरहे दी अगन देच बदल देंदेनें त्रिशनादी संसार दी बिरहे है निरंगकार दा त्रिशनादी पदार्था दी बिरहा है प्रमातमा दा तो बिरहा ते एक अगनी है त्रिशना दी अगन तमाम देवी गुनानु जलाके खाक कर देंदी है इस वास्ते त्रिशना लू मनुक देंदर कोई भी गुन्ड नहीं होंदा बिरहे दी अगन अगुनानु जलाके खाक कर देंदी है इस वास्ते बिरही मनुक देंदर कोई भी आउगन नहीं होंदा उसदा हिरदा शुद्ध होंदा इस वास्ते कुछ सूफी संता ने ते इंज भी कह दिता है ऐ खुदा तेरा वसल नसीब नहीं तो ना सई तो नहीं मिलदा ते ना सई कम से कम तेरा बिरहा ते रवे तेरा विछोडा ते रवे तेरे बिरहेदी तड़पन ते रवे या रब दुआए वसल ना हरगिस कबूल हो फिर दिल में क्या रहेगा जो हसरत निकल गई ए प्रभू ए हसरत ते रेन ही दे ए बिरहा ते रेन दे एक कोई बिरहा है जिस दिछ दुख होंदे आ या भी सुख है बड़ा रस है इस वास्ते बिरही मनुखा ने ऐसा भी कह देता है ए खुदा नहीं मिलदा ते ना सही कम से कम अपना बिरहा रेन दे ए प्रभू नहीं मिलदा ते ना सही कम से कम अपने भी छोड़े दी तड़प रहन दे अपना बिरहा रहन दे और ए बिरहा रब्भी गुणा दे चाओं दैवी गुणा दे चाओं बाबा फरीद के दिन सुल्टान है बादशा है सिर्मोर है फरीदा जितन बिरहे ना उपजे सोतन जान मसान जिस मनुक देंदर ए रबी बिरहा ए खुदाई तडप नहीं पैदा होई समलो ते शम्शान घाट है क्यों शम्शान देच मुर्दा जलाए जान देने ते जिस हिर्दे देच बिरहे दी अगन नहीं उते तरिशना दी अगन है और तरिशना दी अगन देच जिन्दा मनुक जल देने जिन्दा लाशा जल देने जिन्दा मनुक जल देने और उच चलदा फिरदा शम्शान घाट है जिस दे अंदर तरिशना है हर वकद जल रहा हुदा है तरिशना दी अगन उस दी शांती नो जला के भसम कर देंदी तरिशना दी अगन बरदाश्दा मादा नहीं रहने देंदी तरिशना दी अगन धीरज नहीं रहने देंदी तरिशना दी अगन समद्रिष्टी नहीं रहने देंदी तेरिशना दी अगन दयानों नहीं रहने दें दी सारे दैवी गुणानों जलाके खाक कर दें दी ए और ए अगन हर वकद जल दी रहे तो मनुक चल दा फिर दा शम्षान गार्टी बनके रहे जाना है तो बाबा फौरीद केंदने जिस्मनुक दें अंदर भी बिरहेदी अगर नहीं पैदा होई समलो ओ मसान है ओ शमशान घाट है फरीदा एविस गंदला धरिया खंड लिवार एक रह दे रह गए एक रादी गए उजाड विकारां दी एक खेती जहर बरियां गंदला ने इस जहर बरी साग सबजियां ने विकारां दीयां एक गंदला वाशनावां दीयां एक गंदला टीका कारा ने विद्वाना ने प्राचीन टकसालिया ने इंजवी अर्थ कीते हैं ये इस्टरिया जहर बरिया गंदला ने एक राधे रह गए ने एक राधी उजाड करके चले गए ने भाव एक भोगदया भोगदया खुद रह गए ने एक भोगदेया भोगदेया उजाड के चले गएने बेवा करके चले गएने खेती उजाड के चले गएने पर एक दूसरे अर्थी किसे हद तक मन अपील कर देने एक पदारत दी वाशना एक संसार दी वाशना दी खेती विस भरिया गंद लाने एक रादे रह गए एक ते बॉंदेयां बॉंदेयां ही रह गए एक ते पदार्थानू भोग देयां भोग देयां ही रह गए जैसे भरतरी केंदेने मैं नहीं भोग गया पदार्थानू पदार्थानी मैं नहीं भोग ले खत्म नहीं होए पदारत मैं खत्म हो गया तो ठीक कहे रहे ने बाबा फरीग एक रादे रह गए एक भोग देया भोग देया रह गए एक भोग के चले गए फसल सुन्नी चड़ गए पदारत छोड़ गए मकान खड़ा है तिया पुत्तर मौजूद ने तन संपदा मौजूद है सारा रंग रूप मौजूद है आप नहीं रहे रुकसत हो गए चले गए बाबा फरीग एक एक सलोक दे रही अमरत में सौगात मनुकता दी छोली दिज जो है पा रहे ने सुचेत करन लई अगले सलोक दिज कहें दे ने फरीदा चार गवाया हंड के चार गवाया सम लेखा रब मंगे सिया तु आहो केरे कम दिन दे चार पैर तु कम करके तरा तरा अदे पदार था नो हंडा के गवाया राद दे चार पैर तु सौंके गवाया पर एह हिसाब किताब ते रब ने मंगना है तु किसले इस जगद दे चाया सी इस दुनिया अदे चाया सी तेरी जिन्दी दा लक्ष की सी सिर्फ सोना सिर्फ पदार था दा भोगना नहीं तेरी जिन्दी दा लक्ष ते खुदा सी तेरी मंजल ते खुदा सी पर तू ते जिन्दी गवाया छड़ी सौंके हंडा के खा के ते सौंके, भोग के ते सौंके इस तरह जो है तो जिन्दगी बिदीत कर देती लक्ष तक पहुँचिया ही नहीं मन्जल तक पहुँचिया ही नहीं रस्ता चाहे कितना सुखैन हो वे रस्ता चाहे कितना सुन्दर हो वे पर रस्ते दिच आराम किते रस्ते दिच बिश्राम किते आराम बिश्राम ते घर देची हो सकता है रस्ते दिच नहीं सौ जाना खा लेना बोग लेना सो लेना इती रस्ता है ठीक है लोड है रस्ते दिवी पर कोई रस्ते नू घर बना लवे रस्तेनों ही लक्ष समल लवे रानों ही मनजल समल लवे उते भुले होया है उते भुले खे देचा है तो बाबा फरीद सुचेत कर देने सुता है खादा पीता है ठीक है पर तेरी जिन्दगी दा लक्ष ते खुदा होना चाहिए दे पर तो तो ते अपनी जिन्दगी दा लक्शी एही कुछ बना दिता है भाईसार भाई नंदलाल केंदे ने बंदा पे दा शुद बराए बंदगी ऐब बंदगी लेई हैं सब कुछ तेरे लेई हैं है तो बंदगी लेई हैं Можно जनाब हाफिस इंज बेयान करदेने इरान दे सुफी संथ हाफिस खुर्दन बराए जीसतन वजिकर करदन अस्त खाना पीना इस वास्ते है कि तू जिन्दा रवें और जिन्दगी इस वास्ते है कि तू जिकर इलाही करें शिरी कबीर भी कहें देने दोसिर मांगों चूना पाहे गहो संगलोना अदसिर मांगों दाले मुको दोनों वक्त जिवाले खाट मांगों चौपाई सिरहाना और तुलाई उपर को मांगों खीदा तेरी पगद करे जन खीदा मैं ना ही कीता लबो यह इश्वर मैं लोब नहीं कीता एक नाम तेरा मैं फबो मैंनू फबदाय तेरा नाम मैंनू रस मिलदाय तेरे नाम दे चाँ पर तेरे नाम दे चाँ मैं रस मान सकया जिन्दगी चाही दिये और जिन्दगी ता रें दिये सारे पदारतों पदारत मंगदा मैं जिन्दगी लई और जिन्दगी मंगदा तेरी बंदगी लई तो बाबा फरीद के निने जिन्दगी दा लक्ष खा लेना, सो लेना, भोग लेना, सो लेना ये नहीं है जिन्दगी दा लक्ष है खुदा जीवन दी मनजल है खुदा ओ तु सुचेत हो के अपने मनजल दी तरफ जो है चल बाबा फ्रीद अपना एक होर अनभव मनुखता दे सामने रख देने फरीदा दर दर वाजे जाए के क्यों डिठो घड़ आल इन दो सामारिये हम दो सादा क्या हाल पुराणे जमानेच हर थाने दिच एक घड़या लोंदा सी उसनों वजान देशन दिन दा हून पहला पहर होया है दो वज गया है दूजा पहर होया है तिन वज गया है तीजा पहर होया है चार वजादे ते राद दिन दा चोथा पैर होया दिन ते राद दे चार आठ पैर चार चार करके और सट घड़िया तो अद्धी राद नो बके दा सट दफा वजाया जान दा सी ताके पता चल जाए होन अद्धी राद हो गई है सट घड़ियां बिती तो गी है फरीद केंदे ने कि मैं ए थाने दे दर्वाजे ते जाके घड़े आल क्यों देख लिया पराना जमाना इस विचारे दा कोई दोश नहीं और इनु मारे जा रहे है हाथोड़ा लेके जद उसनों वजान देने तो आपके निस्दा ते कोई दोश नहीं और घजब दी गल है घड़िये घड़िये मारिये पहरी लहे सजाए सो हेड़ा घड़िया लजाओ डुक्की रहन वे आए हर पहर तो बार मारिया जान दै हर घड़िये दे चिसनों मार पेंदी है इसे तहीं यह मेरा जीव है हर वक्त विकारां दी मार पेंदी है हर वक्त वाशनावां दी मार पेंदी है हर वक्त दुखां दी मार पेंदी है किस तरह जिंदगी दी रात बिदीद करिये यह ते निर्दोश है मारेया जा रहे है फर मेरे वरे दोशीदा की इहाल कितनी मार पहनी है कितनी मार पहनी है फरीद समझा रहे ने इस गड्याल दी तरह मार तो बचन लई तो खुदा दा चिंतन कर अकाल पुरुखदा जो है चंतन कर बाबा फरीदा ए अमर कलाम फुरीद दे स्लोक अगम अगादवानी गुरुगन साब जी महराज देच मौजूद ने इस सूफी फकीर सिरमोर संत ने देश दा बहुत वड़ा भर्मन की था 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 थे रब्भी कलाम लोगां दे कन्ना देच पहुँचा है इबादत ना लोगां दिया जोलिया भरिया आप दे नाम देते पंजाब दे शेहर है फरीद कोट आप दे नाम देते शेहर है फरीदाबाद और आप दे ही नाम देते चिल्ला मौजूद है अजमेर देच चिल्ला बाबा फरीद आप दे तर्जे जिंदगी सारी खुदाई बंदगी देच लंगी है इना सारे सलोकानों तुझ बुद्धी अनसार विचार देके मैं संगतां दी स्रोतें दी जोली दिछ पान दी इकनिमानी कोशिश कर रहे हैं झाल